YouTube channel in learn together. So friends, आज हम डिस्कस करेंगे जो स्टूडेंट का 26 तारीख से आप सभी लोगों को पता होगा कि 26 डेट से कौन सा एग्जाम है, मतलब कि आप लोगों का फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम है MSN and pharma patho and genetics. So आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे फार्माकोलॉजी, pathology, genetics की Copy kaise likhe, कितने number का कौन सा सब्जेक्ट आता है, कॉपियाँ अलग आती हैं कि एक ही में आती हैं, एक Copy में लिखना होगा। सो सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा एंड वीडियो पसंद है तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आज ही मतलब मैं अभी इस वीडियो के बाद मैं आप लोगों के साथ मतलब कि चार जो हैं, चार आप लोगों के Pharma patho genetics के वीडियो अपलोड कर दूंगी एंड एमएसएन के भी एक दो अपलोड कर दूंगी। और फ्रेंड्स गारंटी के साथ मैं बोल रही हूँ, अगर आप लोग वो वीडियो को देख के क्वेश्चन रेडी कर लेंगे तो आप लोगों की बहुत ही हेल्प हो जाएगी एग्जाम में, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं। देखिए फर्स्ट हम बात करते हैं फार्माकोलॉजी। सबसे पहले आप लोग ये जान लीजिएगा कि फार्माकोलॉजी कितने number ki aati है, कितने number ki aati है, 38 मार्क्स की फार्माकोलॉजी आती है, ठीक है। फार्माकोलॉजी 38 मार्क्स की आती है। तो मतलब इसमें लिखने का तरीका क्या ही होता है, तो मतलब हम आप लोगों को जैसे बता रहे हैं कि कोई भी ड्रग्स आ रहा है, जैसे कि डिफाइन कोलिनर्जिक ड्रग्स या फिर बहुत सारे ड्रग्स होते हैं, ब्रोंकियल अस्थमा वाले ड्रग आ रहे हैं, classified drugs used in bronchial asthma, write in detail about the role of the corticosteroids in the bronchial asthma. Means ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि ब्रोंकियल अस्थमा का मतलब कि ड्रग्स बताइएगा। तो देखिए फार्माकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है, आप लोगों को पता होगा कि इसमें ड्रग्स हैं, ठीक है। तो ड्रग्स हैं तो आप लोगों को ड्रग्स कैसे लिखने होंगे, और आप लोगों के पास उसके लिए 5 दिन बचे हैं, तो एक ट्रिक आप लोग तैयार कर लीजिएगा कि जैसे बहुत सारे ड्रग्स होते हैं जिसमें पीछे येलो या लाल करके होता है, तो बहुत सारे जैसे कि उसमें हैं यूरिन वाले जो ड्रग्स हैं, जो एक्सक्रीटरी सिस्टम वाले जो ड्रग्स हैं, तो उसमें भी ऐसे हैं, तो सब में ट्रिक है। तो हम आप लोगों को बता दें कि Copy kaise likhe pharmacology, pathology, genetics. तो स्टार्टिंग करते हैं फार्माकोलॉजी। फार्माकोलॉजी आप लोगों की 38 मार्क्स की आती है एंड genetics का एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन आते हैं। फिर रुक जाइए, मैं आप लोगों को देख के बता रही हूँ। जैसे कि genetics के आप लोगों के दो क्वेश्चन आते हैं, एक आता है 10 number का क्वेश्चन, एक आता है 10 number का, एक 2 number का क्वेश्चन आता है। 10 प्लस 2 12 number की genetics आती है एंड 15 और 10 25 number की आती है आप लोगों की पैथो, 25 number की आप लोगों को पैथो आती है। तो फ्रेंड्स पहले हम बात कर लेते हैं कि पैथोलॉजी सॉरी फार्माकोलॉजी। तो फार्माकोलॉजी की कैसे आप लोगों को लिखनी होगी Copy. तो फर्स्ट number पे स्टार्ट करते हैं, कोई एक क्वेश्चन ले लेते हैं क्वेश्चन पेपर से।
मतलब देखिए क्वेश्चन पहले आप लोग देखिए, जितना ही क्वेश्चन पूछा गया, जैसे पूछ दिया गया डिफाइन मतलब क्लासीफाई द डायरेटिक्स, तो सिर्फ पूछा गया क्लासीफाई। अगर क्लासीफाई पूछा गया डिटेल में नहीं पूछा गया तो आप लोग इसे डिटेल में ना लिखिएगा। मैं एक क्वेश्चन लेके चल रही हूँ, ध्यान रखना। तो डायरेटिक्स आप लोगों को पता होगा, डायरेटिक्स जो ड्रग्स होती है वो क्या करता है कि यूरिन का आउटपुट जो होता है वो इंक्रीज करती है, मतलब इंक्रीज द यूरिन फ्रिक्वेंसी को इंक्रीज करती है। डायरेटिक्स जो प्रमोट करता है excretion of the sodium and bottom को, वाटर को एक्सक्रीट करता है एंड यूरिन की फ्रिक्वेंसी को बढ़ाता है। तो डायरेटिक्स इसमें क्लासीफाई पूछा गया, तो आप लोगों को पता होगा जो डायरेटिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन लिया है। तो फाइव मतलब क्लासीफाई पांच क्लासीफाई किए गए हैं, जैसे कि फर्स्ट नंबर पे थायाजाइड डायरेटिक्स आता है, लूप डायरेटिक्स आता है। तो यहाँ पे सिर्फ अगर क्लासीफाई पूछा गया है, मैं ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि अगर पाँच नंबर का क्वेश्चन आ रहा है फ्रेंड्स, अगर सिर्फ पाँच नंबर का क्वेश्चन आ रहा है तो डायरेटिक्स लिखिएगा। डायरेटिक्स की डिफिनीशन में जैसे मैंने बताया था कि डायरेटिक्स की डिफिनीशन आप लोग जैसे समझ लीजिएगा कि diuretics are the drug which increase the urine frequency, urine output, increase the urine frequency और प्रमोट करता है excrete of the sodium and water को एक्सक्रीट करता है। ठीक है, डायरेटिक्स का वर्क कितना, बस इतना ही लिखना होगा आप लोगों को। और क्लासीफाई मतलब पूछा गया तो डायरेटिक्स का इतना वर्क लिख लीजिएगा और उसे क्लासिफिकेशन कर दीजिएगा। तो क्लासिफिकेशन में आप लोगों को पांच क्लासिफिकेशन कर मतलब कर दीजिए, क्योंकि क्लासिफिकेशन पूछा गया है, डिटेल में नहीं पूछा गया। जैसे कि आप लोग सबका एक्शन लिखने लगो, मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, डोज वोज वगैरह सब लिखने लगो, तो ऐसा कुछ नहीं है जितना पूछा गया। देखिए मैं मैं अभी आप लोगों को एक सिंगल क्वेश्चन बता रही हूँ कि क्लासीफाइड डायरेटिक्स, अभी डिटेल में भी बताऊंगी। तो जैसे कि फर्स्ट नंबर पे आता है थायाजाइड डायरेटिक्स, लूप डायरेटिक्स। तो थायाजाइड डायरेटिक्स के अंदर कितने ड्रग्स आते हैं, हाइड्रोक्लोरोथायाजाइड आता है, क्लोरोथायाजाइड आता है, बेंजीथायाजाइड आता है। तो मतलब कि सिर्फ इतना ही लिखना है। और जैसे कि मतलब कि यहाँ पे लिखा है थायाजाइड डायरेटिक्स तो लूप डायरेटिक्स, तो इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं लिखना है, ना ही पूछा गया है। सिर्फ अगर छोटा सा क्वेश्चन पूछा गया, नंबरिंग को देख के करिएगा, क्योंकि आप लोगों को पता है कि डेढ़ डेढ़ घंटे आप लोगों को दोनों Copy के लिए मिलेंगे। पहले आप लोग ये भी जान लीजिए कि आप लोगों को कॉपियाँ जो है वो अलग मिलेंगी, मतलब कि pathology genetics की Copy अलग मिलेगी एंड फार्माकोलॉजी की Copy जो है वो अलग मिलेगी। फिर अगर आप लोगों को पूछा पूछ दिया जाता है कि define diuretics, classify the diuretics with indication, contraindication and adverse effect, अब आप लोगों को पूरा लिखना होगा। क्लासिफिकेशन तो लिखना ही होगा, थायाजाइड डायरेटिक्स के बारे में लिखना होगा कि थायाजाइड डायरेटिक्स क्या करता है। तो ये क्या करता है, एक्ट बाय इनहिबिटिंग एनएसीएल, मतलब कि ये क्या करता है, मतलब कि एनएसीएल को इनहिबिट करता है।
डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के थ्रू, मतलब जो जो वो ट्यूब्यूल होती है इसमें ये एन ए सी एल को इनहिबिट करती है, तो तभी ये दी जाती है। और इसका इंडिकेशन जैसे कहाँ होता है, जैसे सब कुछ पूछा गया ना तो आप लोगों को डिटेल में लिखना होगा, indication, contraindication, adverse effect, loop diuretics, तो ये डिटेल में लिखना होता है। तो ज़्यादा डिटेल में वीडियो नहीं बनाएंगे क्योंकि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि फार्माकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है कोई भी इसमें बना के तो लिखना नहीं होता है। जैसे कि बहुत सारे सब्जेक्ट होते हैं तो आप अपने अपने माइंड के थ्रू लिख सकते हैं, क्योंकि देखिए कोई ड्रग्स है तो उसका एक्शन नहीं लिख सकते, क्या बना के लिखोगे उसमें, अपने माइंड का क्या ही उपयोग करोगे, जितना आता है उतना ही तो लिख पाओगे। इसलिए हर एक ड्रग का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पता होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन आप लोगों को पता है तो आप लोग कोई भी ड्रग्स का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन जब पता होगा तो आप लोगों को ये भी पता होगा कि ये ड्रग्स कहाँ यूज होती है। तो ये आप लोगों का पैंतीस मतलब सॉरी थर्टी एट मार्क्स का हो गया है, ठीक है। थर्टी एट मार्क्स में आप लोगों का पंद्रह number का आता है, जैसे कि क्लासीफाई the penis penicillin पूछ दिया गया, पेनिसिलिन तो सभी लोगों को पता होगा। एंड तो इसे भी डिटेल में लिख लीजिएगा। एंड दो दो number के आप लोगों के चार क्वेश्चन आते हैं, आप लोगों को पेपर अभी हम दिखा देंगे, पेपर नेक्स्ट वीडियो में मैं अपलोड करूंगी। अब बात करते हैं pathology. देखिए pathology का पेपर जो आता है वो मतलब कि आप लोगों को पता है कि pathology में एक यूनिट या दो यूनिट है वही इंपॉर्टेंट है, कोई दूसरी यूनिट नहीं इंपॉर्टेंट है। आप लोगों को पता होगा दो यूनिट से ही क्वेश्चन आते हैं। जैसे पूछ दिया कि डिफाइन नियो डिफाइन नियोप्लेसिया, तो नियोप्लेसिया आप लोगों को पता होगा, मतलब कि न्यू ग्रोथ होती है सेल की। And discuss the different modes of the spread of tumour, तो ये इस क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड मतलब आप लोगों को हम pathology में Copy क्या ही Copy जो आप लोगों को लिख सकते हैं, जैसे कि देखिए मतलब कि सिंपल सा वो है कि आप लोगों को अगर आ रहा होगा, जो आप लोग परेशान हो जाते हैं कि कैसे क्या लिख रहा लिखना होगा, आप लोग तीन बार पेपर दे चुके हैं बीएससी नर्सिंग, तो आप लोगों को पता होगा कि अगर आप लोगों के माइंड में कोई भी थॉट आ रहा है उस टॉपिक से रिलेटेड तो आप लोग लिखेंगे, अगर नहीं आ रहा तो नहीं लिख पाएंगे। तो जितना आ रहा है उतना लिखिए, लेकिन वहाँ पे ये ज़रूर देखिएगा कितने नंबरिंग का दिया गया है, क्योंकि number की आउटिंग मत जाइए कि आप लोगों को पाँच number का क्वेश्चन है और बहुत सारा आ रहा तो लिखे जा रहे दो तीन पन्ने में, फिर क्या होता है टाइमिंग बहुत कम होती है, तीन घंटे में अगर पेपर अच्छा खासा आ रहा है तो पेपर छूट जाता है। मेरा भी छूटा, मैं इसीलिए बोल रही हूँ, लेकिन मेरा छूटा है तो ऐसा नहीं, जरूरी नहीं कि आप लोगों का भी छूटे, तो ऐसा नहीं है कि सबकी राइटिंग में इम्प्रूवमेंट होता ही होता है। और मतलब कि pathology में और genetics में आप लोग बस वो पढ़ लीजिएगा जो प्रीनेटल डायग्नोसिस जितने भी सिंड्रोम है वो पढ़ लीजिएगा, gene therapy, Turner syndrome, Down syndrome जितने भी हैं, डिफाइन म्यूटेशन म्यूटेशन, यही बस ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है genetics pathology में, मतलब एक एक सिलेक्टेड टॉपिक है कि हाँ यही आना है। सो आप लोगों को मैं एक मतलब कि एक वीडियो के थ्रू अभी आप लोगों को बता दूँगी कौन कौन से आप लोग क्वेश्चन प्रिपेयर कर लीजिएगा। I hope friends आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा एंड और भी कोई आप लोग को इन्फॉर्मेशन चाहिएगा और जो भी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि एनसीपी कैसे बनाएं, तो एनसीपी के लिए भी मैं डिटेल में वीडियो अभी अपलोड कर दूंगी। फ्रेंड्स मेरे पास थोड़ा टाइम नहीं है, फिर भी मैं आप लोगों की हेल्प करूंगी क्योंकि आप लोगों की मुश्किल में चार दिन क्वेश्चन पेपर के बचे हैं, तो आप लोगों का जैसे ही पेपर होगा तुरंत मैं आप लोगों को पेपर का सॉल्यूशन भी बताऊंगी। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Bye bye.